संध्या अपने पती राजू और बेटी रानी के साथ एक गाउं में रहती थी संध्या का पती राजू एक फैक्टरी में काम करता था राजू की तनख्वा इतनी अधिक नहीं थी जैसे तैसे उन लोगों के दिन कुजर रहे थे एक दिन राजू अपनी फैक्टरी से घर आता है आज राजू पहले से ज़्यादा परिशान दिख रहा था तो संध्या ने उससे पूछा क्या हुआ जी आज आप थोड़ा परिशान दिख रहे हो हाँ जंध्या बात ही कुछ ऐसी है समझ नहीं आ रहा कि मैं क्या करूँ पर हुआ क्या है जी आप ये पहेलियां मुझाना बंद करो और साफ साफ बताओ क्या हुआ आज मालिक लोग फैक्टरी बंद करने की बात कर रहे थे अरे ऐसा कैसे कर सकते हैं वो लोग क्यों नहीं कर सकते हैं फैक्टरी उनकी है वो कुछ भी कर सकते हैं तो फिर फैक्टरी में काम करने वालों का क्या होगा क्या होगा अब कोई योर काम ढूनना होगा पर ये सब अचानक कैसे कुछ दिन बात फैक्टरी ही बंद हो गई थी अब राजु के पास कोई काम नहीं था घर की हालत भी दिन बदिन खराब होते जा रहे थी वो काम की तलाश में रोज सुबह घर से निकल जाता और शाम को घर आता पर काफी दिन ऐसे ही बीच जाते हैं राजु को कहीं भी कोई काम नहीं मिल पाता है इसी चिंता में अब राजू की तब्यत भी खराब रहने लगी थी और एक दिन हार्ट अटेक की वजह से उसकी मृत्यों हो जाती है संध्या पर तो जैसे दुखों का पहार तूट बड़ता है रानी और घर की सारी जिम्मेदारी अब संध्या पर ही आ जाती है कुछ दिनों बाद होली का त्योहार आने बाला था पर संध्या के पास ना कोई काम था और ना घर में खाने के लिए कुछ था संध्या और रानी का जीवन बहुत ही मुश्किल भरे दोर से गुजर रहा था एक दिन मा मा होली आने वाली है इस बार मुझे आपसे कुछ चाहिए हाँ बेटा बोल तुझे क्या चाहिए मा इस बार मुझे होली पर बहुत सारे रंग और एक बड़ी से पिछकारी चाहिए ठीक है जो तुम को चाहिए वो मैं ला कर दे दूँगी अब खुश संध्या ने अपनी बेटी से वादा तो कर दिया पर अंदर ही अंदर वो ये बात जानती थी कि उसके लिए अपनी बेटी की एक खुआश पुरी करना मुश्किल था अब तो उनके घर की हालत बहुत ही खराब हो गई थी धीरे धीरे उसकी सारी जमा पुँची भी खत्म होने लगी थी एक दिन पडोस में रहने वाली शांती चाची के पास जाती है शांती चाची कहां है आप अरे आओ आओ संध्या कैसी हो बेटी अब क्या बताओ मैं आपको चाची कुछ भी ठीक नहीं है हाँ बेटी अब कर भी क्या सकते हैं होनी को जो मनजूर था वही होगा चाची मुझे कुछ पैसे उधार चाहिए थे घर में खाने के लिए कुछ भी नहीं है मैं तो बिना खाये रह सकती हूपर रानी कैसे रहेगी संधिया मुझे पूरी औरत के पास कहां से पैसे आएंगे मैं तो खुद मांग मांग कर खाती हूँ तू मेरी एक बात मान तू कुछ काम क्यों नहीं करती पर चाची मुझे तो कोई काम आता ही नहीं और कौन रखेगा मुझे अपने यहां काम पर और फिर रानी को छोड़ कर कहां जाओं वो अभी छोटी है तू रानी की चिंता मत कर उसको मेरे पास छोड़ कर जा उसका ध्यान मैं रख लूँगी तू बस अपने लिए कोई काम देख ले काम करेगी तो कुछ पैसे ही आएंगे घर में जिससे तेरा और तेरी बेटी का गुजारा सही से हो पाएगा बस बेटी मेरे पास तुझे सलाह देने के सिवा और कुछ नहीं है ठीक है चाची मैं वैसा ही करूँगी जैसा आपने कहा है अगले दिन संध्या रानी को शांती चाची के पास छोड़ कर काम की तलाश में चली जाती है पर उस दिन उसको कोई काम नहीं मिलता है दो चार दिन ऐसे ही निकल जाते है संध्या को कोई भी काम नहीं मिलता है पर संध्या ने अभी भी हार नहीं मानी थी रोज की तरह आज भी वो काम की तराश में जाती है अच्छी बात ये थी कि आज संध्या को एक दुकान में काम मिल जाता है संध्या को उसके काम के बदले बहुत ही कम पैसे मिलते थे पर कुछ ना मिलने से तो ये भी ठीक है क्योंकि पती की मृत्यों के बाद उसे और उसकी बेटी रानी को बहुत ही मुश्किलों का सामना करना पड़ा था ऐसा सोच कर संध्या अपना काम पूरी मेहनत और लगन से करती है संध्या सुबह से लेकर शाम तक दुकान में काम करती थी और शाम को दिन ढलने के बाद ही घर आती थी जिस समय संध्या काम पर जाती तो शांती चाची रानी का ध्यान रखती थी और शाम को घर आकर शांती चाची के लिए भी खाना बनाती थी कुछ दिन ऐसे ही गुजर गए अब होली भी आने वाली थी संध्या जो भी कमाती थी वो सब खाने में ही खर्च हो जाता था कुछ भी नहीं बचता था एक दिन मामा होली आने वाली है आपको याद है ना आपको मेरे लिए रंग और पिछकारी लानी है हाँ हाँ बेटा मैं जरूर लेकर आऊंगी पर संध्या मनी मन सोचती है कि उसने अपनी बेटी से तो वादा कर दिया पर अब वो कैसे करे कि उसकी ये ख्वाईश पूरी तनख्वा कम मिलने के कारण उसे घर का खर्चा ही चलना बहुत मुश्किल था और अब उपर से बेटी की ख्वाईश पर वो अपनी बेटी को खुश देखना चाहती थी क्योंकि वो नहीं चाहती थी कि उसकी बेटी को उसके पिता की कमी महसूस हो इसलिए वो सोचती है कि कुछ भी करके कुछ ज़्यादा पैसे कमाने होंगे ऐसा सोचते हुए वो दुकान पर काम करने के लिए जाती है और दुकान पर जाकर अपने मालिक से कहती है मालिक मुझे कुछ और भी काम दे दीजे मुझे कुछ और पैसे कमाने है पर तू क्या कर सकती है ज्यादा मेहनत वाला काम तो तुस्से होगा नहीं कि जो मैं तुझे बोरियां उठा कर गुदाब में रखने को कहूँ मालिक आप मुझे कुछ भी काम दो, मैं सब करूँगी नहीं नहीं तू रुक, मुझे कुछ और सोचने दे थोड़ी देर सोचने के बाद दुकान का मालिक कहता है अच्छा सुन, ये जो वहां रंगों से भरा हुआ बैग रखा है अगर आज के आज तुझे पूरा बेच कर आ गई, तो मैं तुझे इसका आदा हिस्सा दे दूँगा दुकान के मालिक के बात सुनकर संध्या बहुत ही खुश हो जाती है और जरा भी देर ना करते हुए, वो रंगों से भरा हुआ बैग लेकर बाजार में बेचने के लिए निकल जाती है बाजार में जाकर वो अपने रंग बेचने लग जाती है रंग ले लो, होली के लिए रंग, अरे भाईया रंग ले लो, देखो न कितने अच्छे रंग हैं, अरे देखो न दीदी, आपके चेहरे पर ये रंग कितना अच्छा लगेगा इस तरह रास्ते पर खड़े होकर, वो हर किसी आने जाने वाले को ऐसा कहकर रोकने लगी, पर कोई भी उसके रंग नहीं खरीद रहा था, ये देखकर संध्या थोड़ी उदास हो गई, पर उसने हार नहीं मानी क्योंकि उसको ये सब अपनी बेटी के लिए जो करना था, वो कार में उसको एक औरत बैठी दिखाई देती है, देखने से वो औरत काफी अमीर लग रही थी, उसको देखकर रानी सोचती है, क्या पता ये औरत उसके थोड़े रंग खरीद ले, ऐसा सोच कर वो जल्दी जल्दी दोड़ कर उस कार के पास जाती है और कहती है, मैडम जी, ये रंग ले लो न, ये बहुत ही अच्छे रंग है, ये आपके चहरे पर बहुत अच्छे लगेंगे, और आपके चहरे को कोई नुकसान भी नहीं पहुचाएंगे, ले लो न, मैडम जी, संध्या उस औरत को रंग उठा उठा कर कहती है, और अपने रंग उस औरत को कुछ वास नहीं हो रहा था, और वो चुप चाप उसकी तरफ देखने लग जाती है, संध्या को चुप देखकर वो औरत फिर से कहती है, हरे ये पूरा रंगों का बैग कितने का है, उसकी ये बात सुनकर संध्या खुश हो जाती है और कहती है, मैडम जी, पंद्रह सो रु हाँ, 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 पूरा बैग, ये लो पैसे और ये बैग मुझे दे दो, संध्या पूरा रंगों से भरा बैग उस औरत को दे देती है और कहती है, रुखिये मैडम जी, अभी पहले मुझे देखने दो कि मालिक के पास पांसो रुपे के खुले है या नहीं, ऐसा कहकर व पर जब वो वहां आती है तो उसको वो कार वहां दिखाई नहीं देती है, और ना ही वो औरत और ना ही उसका रंगों से भरा बैग भी, ये देखकर वो घबरा जाती है और चारो तरफ पागलों की तरह दोड़ दोड़ कर उस कार को ढूरने लग जाती है, पर उसको वो और पर अब तो मैंने अपने साथ-साथ मालिक का भी नुकसान करा दिया अब तो वो मुझे काम से निकाल देंगे ऐसा सोचते सोचते संध्या रोने लग जाती है थोड़ी देर रोने के बाद वो अपने आसू पोच कर निराश होकर वापस दुकान पर जाती है और कहती है मुझे माफ कर दो मालिक अज मेरी वज़े से आपके पंद्रा सो रुपई का नुकसान हो गया ऐसा कहकर संध्या फिर से जोर जोर से रोने लग जाती है उसको रोता देखकर दुकान का मालिक कहता है मालिक की ऐसी बात सुनकर संध्या चौक जाती है और कहती है मालिक की आपको याद नहीं है कि आपने मुझे रंगों से बरा एक बैग बेचने के लिए दिया था हाहा मुझे सब याद है तो फिर आप ऐसा क्यों कह रहे हैं मैं कुछ समझी नहीं संध्या की बात सुनकर दुकान का मालिक हांसकर कहता है बेजने की कोशिश कर रही थी दुकान के मालिक की ये बात सुनकर संध्या की आँखों में खुशी के आँसु आ जाते हैं और वो बहुत खुश हो जाती है मनी मन वो सकारवाली औरत को धनेवाद देते हैं क्योंकि उसकी वज़ा से ही उनकी होली बहुत ही धूमधाम से मन पाएगी अब वो अपनी बेटी के लिए खुब सारे रंग और एक बड़ी सी पिछकारी खरीद पाएगी कुछ दिनों बाद होली भी आ जाती है और संध्या अपनी बेटी के लिए खुब सारे रंग और एक बड़ी पिछकारी लेकर आती है रानी उन रंगों और पिछकारी से होली खेलती है और बहुत ही खुश होती है और उधर संध्या अपनी बेटी को खुश देख कर खुश हो जाती है दिनेश और दीपा सोनपुर नाम के गाउं में रहते थे दिनेश खेतों में काम करता था और दीपा गाउं के सरपंच के घर में काम करती थी सरपंच बहुत ही नेक दिल आदमी था होली आने वाली थी दीपा के दो बच्चे थे दिनेश बहुत करीब था इसलिए वो अपने बच्चों को कुछ जादा नहीं दे पाता था एक बार की बात है दिनेश दीपा से कहता है देख दीपा, इस बार अगर अच्छी फसल हुई तो हम सम मिलकर होली बड़े धूमदाम से मनाएंगे हाँ जी, आपने ठीक कहा बस भगवान से यही प्रार्थना है कि वो सब ठीक रखे हर साल हम इसी उमीद से बच्चों को बोलते हैं कि अगले साल अच्छे से होली मनाएंगे लेकिन हर साल ये गरीबी हमको होली नहीं मनाने देती और फिर होली वाले दिन हमारे बच्चे दूसरे बच्चों का मूही देखते रहते हैं इतने में उनके दोनों बच्चे आ जाते हैं और अपनी मा से कहते हैं हाँ मा तुम हर साल बस यही कहती हो कि अगले साल सब कुछ अच्छा हो जाएगा पर आज तक नहीं हुआ मा जाकर खेलो बच्चे बाहर चले जाते हैं दिनेश और दीपा फिर से आपस में बात करने लगते हैं दीपा तुने बच्चों से वादा तो कर दिया पर तुम चिंता मत करो सब ठीक होगा और फिर वो दोनों अपने अपने कामों पर चले जाते हैं दिनेश खेतों की तरफ चल देता है और दीपा सरपंच के घर की ओर क्योंकि वो सरपंच के घर पर काम करती थी क्यों हो रही दीपा आज आने में इतनी देर क्यों लगा दी दीपा अंदर चली जाती है और अपने काम में लग जाती है और रात होते ही वो सारा काम खत्म करके अपने घर चली जाती है और उधर दिनेश भी खेतों से काम करके लोटाता है दीपा के मन में तो वही पक्वान आ रहे थे वो सोच रहे थी कि काश मैं भी अपने बच्चों को वो सारे पक्वान दे सकती पर पेचारी क्या करती वही रुखा सुखा खाना खाकर सोजाती है आप देख ले न, इस होली पर मैं अपने बच्चों को पकवान खिलाऊंगी और उनके लिए रंग और पिछकारी भी लेकर आऊंगी ठीक है दीपा, हम दोनों कोशिश करेंगे कि इस साल हमारे बच्चों को निराश ना होना पड़े अगले दिपा उठती है और जल्दी ही सरपंच के घर की ओर चलने लगती है वो वहाँ पहुँच कर सरपंच की पत्नी से कहती है मालकिन, होली आने वाली है, मुझे कुछ पैसे चाहिए अरे, अभी तो कुछ दिन पहले ही तुने पैसे लिये थे, आज फिर मांग रही है हाँ मालकिन, पर वो तो सब खतम हो गए होली पर तु पैसे का क्या करेगी वो मालकिन मेरे दो बच्चे है, आपको तो पताई है उनका भी मन करता है कि उनके पास भी बहुत से रंग हो, पिछकारी हो लेकिन मालकिन, हम इतने गरीब हैं कि हमारे पास तो खाने के भी पैसे नहीं होते चल चल, बाते मत बना, देखती हूँ कुछ हो सका तो दे दूँगी मालकिन चली जाती है और दीपा अपने काम पर लग जाती है सारा काम करके वो वापस अपने घर को चल पड़ती है इस पार मैं अपनी बेटी के लिए जलेबी लेकर आऊंगी उसको बहुत पसंद जलेबी और बेटे के लिए रस्गुला, बड़ी ये चाफ से खाएगा वो दीपा अपने खयाली पुलाओ पकाते पकाते कब घर पहुँच जाती है उसको पता ही नहीं चलता घर पर दिरेश भी उसका इंतजार कर रहा था आ गई दीपा? हाँ, आप कब आए? बस अभी अभी आया हूँ सोच रहा हूँ, कल से खेत के काम के बाद थोड़ी मजदूरी करने चला जाया करूँ क्या मजदूरी करने? लेकिन कहा मजदूरी करोगे? हमारे गाउं में एक सरकारी स्कुल बन रहा है उसी काम के लिए मैंने सरपंजी से बात की थी उन्होंने मेरा नाम भी लिखा दिया है ये तो बहुत ही खुशी की बात है होली तक दो पैसे भी जुड़ जाएंगे रात हो जाती है दोनों सो जाते हैं लेकिन दीपा की आँखों में नीन नहीं थी हाँ हाँ मैं मैं मुन्नी के लिए नए कपड़े भी लूँगी दीपा सोजा अब देख आदी रात होने को है हाँ हाँ सोती हूँ दीपा भी सोजाती है दीपा अज बहुत खुश है और वो अपने दोनों बच्चों को पकवान खिला रही है ले बेटी जलेबी खा पेट भर कर खाना और बेटे ये सारे रसगुले तेरे लिए है और ये देखो देखो रंग और पिछकारी भी होली खेलने के बाद तुम दोनों के लिए ये नए कपड़े भी लाई हूँ मैं वाँ मा इस बैर तो होली पर मज़ा ही आ गया हाँ मा बहुत मज़ा आया मैंने तो इतने रसगुले कभी भी नहीं खाय थे हाँ बेटा मैं ये सारे तेरे लिए ही तो लाई हूँ मेरा राजा बेटा दीपा उन दोनों को देख रही थी और खोश हो रही थी कि तब ही उसके मुँपर पानी गिरता है क्या जी कितना अच्छा सपना देख रही थी फिर दीपा भी जल्दी से घर का काम करके सरपंच की घर की तरफ चल देती है सरपंच की घर पर पहुँचने पर वहाँ पर हंगामा हो रखा था दीपा को देखते ही मालकिन जोर जोर से चिल्लाने लग चाती है दीपा कहीं तूने तो मेरे गहने नहीं लिये कल तो थे तेरे जाने के बाद से मुझे नहीं मिल रहे इतने में सरपंच भी वहाँ आ जाता है और अपनी पत्नी से पूछता है सरपंच दीपा को डाटने लगता है और कहता है देख दीपा अगर तूने ही गहने चोरी किये हैं तो चुपचा बता दे मैं तुझे कुछ नहीं कहूँगा लेकिन अगर पुलिस आएगी तो वो अपने आप ही तुसे सच उगलवा लेगी नहीं नहीं मालिक ये आप क्या कह रहे हैं हाँ हाँ इसी नहीं चुराएं हैं मेरे गहने नहीं नहीं मालकिन अगर आपको पैसे नहीं देने तो कोई बात नहीं पर मुझ पर जुटा इल्जाम ना लगाओ इतना कहकर वो रोने लगती है सरपन्च उसे घर जाने के लिए कहता है दीपा रोते हुए अपने घर चली जाती है ये क्या आपने उसको घर क्यों जाने दिया अरी लाजवन्ती थोड़ा सब्र रख मैं सरपन्च ऐसे ही नहीं बन गया लोगों की आखों को देख कर ही पता लगा लेता हूँ इस बिचारी ने नहीं चुराए तेरे गहने तो फिर मेरे गैने किसने चुराए हैं तू चिंता मत कर मैं अभी पुलिस आने जाकर रपट करता हूँ उदर दीपा अपने घर जाते हुए रो रही थी ये भगवाण अप मैं क्या करो मुझे तो लगा था कि कुछ पैसे मिल जाएंगे मालकिन से लेकिन उन्होंने तो मुझे पर ही चोरी का इल्जाम लगा दिया अब तो वो मुझे एक भी पैसा नहीं देंगी क्या मुझ बच्चों के लिए कुछ खरीद सके दोनों बच्चे मा के पास आते हैं और मा से कहते हैं मामा मेरे लिए पिछकारी लाई हो ना हा मा मेरे लिए रंग और गुबारे लाई हो ना दीपा को समझ नहीं आ रहा था कि वो बच्चों को क्या कहे बच्चे जित कर रहे थे गरीब कि होली शहद ऐसी ही होती होगी मेरे बच्चो मुझे माफ कर दो मैं तुम्हारे लिए कुछ भी नला सकी तीनों रो रहे थे कि तभी दिनेश भी वहाँ पर आता है वो दो लोगों का सहारा लिये हुए खड़ा था ये भगवान ये क्या हुआ तुमको दीपय भावी कर रात एक चोड ने सरपंच के घर से गहने चुराई थे और वो आज सुवय उनको बेचने के लिए जा रहा था लेकिन सामने से पुलिस को आता देख वहाँ से भाग कर जो सरकारी स्कूल बन रहा है ना वहाँ जाकर छिप गया तो वहाँ पर दिनेश ने उसको देखा और पकड कर सरपंच के हवाले कर दिया और इसी भाग दोड में दिनेश को कुछ चोटे भी लग गई ये भगवान अब ये आपको देखो तो कितनी चोट लग गई है अब थो हमारे पास इतने पैसे भी नहीं कि आपकी दवादारू भी हो सके तभी वहाँ सरपंच भी आ जाता है और उसके साथ उसकी पत्नी भी होती है दिपा तु किसी भी बात की फिक्र मत कर दिनेज जब तक ठीक नहीं हो जाता उसका सारा खर्चा मैं उठाऊंगा और इसको एक पक्की नौकरी भी दूँगा दिपा मुझे माव कर दे मैंने तेरे पर चोरी का अलजाम लगाया था ये ले तू पैसो के लिए बोल रही थी ना दिपा को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि ये सब सच है या सपना बच्चे मिठाई खाने लगे और खिलोने लेकर खुश हो गए मालकिन मुझे तो अब भी ये कोई सपना ही लग रहा है नहीं दिपा ये सपना नहीं है ये सच्चा ही है तुम दोनों ने अपना काम इमानदारी से किया है इसलिए तुमको उसका फल मिला है आज दिपा और उसका परिवार बहुत खुश था होली का दिन आया और दिपा ने जो जो सपना देखा था वो सब पुरा किया ले मुन्नी ये जले भी खा ले और राजु ये साहरी रसगुले तेरे लिए दिनेश भी अपने परिवार को देख कर खुश था